बहेरी एस्थित सरिया फैक्टरी पर GST चोरी को लेकर GST विभाग ने रेड मारी सतना से आए विभाग के दो दर्चन से अधिक अधिकारी कर्मचारी 24 घंटों से कारेवाही में लगे हुए है फैक्टरी के स्टॉक को सीज कर दिया गया है विभाग करीब तीन महा से इस इंडस्ट्री पर आने जाने वाले माल पर नजर बनाए हुए था बताया जा रहा है कि सरिया के मैन्यूफैक्टरिंग इंडस्ट्री पर 20-25 लाग की पैनल्टी लगाई जा सकती है वही शुक्रवार की दोपहर GST जॉइन कमिशनर सतना गणेश सिंग कवर के नितरत्व में GST की 22 सदस्य टीम ने चना टोरिया इस्थित सरिया बनाने वाली मिनाक्षी मैन्यूफैक्टरिंग इंडस्ट्री पर रेट की जहां GST की रेट से कमपनी में हड़कम किस्थिती रही वही टीम ने मौके पे मौझूद कच्चे स्ट्रेव और निर्मित माल को सीज कर दिया हिसाब मिलान किया गया जहां कमपनी के अधिकारियों और करमचारियों से पूछताच की गई वही जॉइन कमिशनर गणेश सिंग कवर ने बताया कि सरीय के निर्मान के लिए इंडस्ट्रीस में जगह जगह से कबार मंगवाया जाता है फैक्टरी में जितना कच्चा माल मंगाया जाता है उससे काफी कम तैयार माल शो किया जा रहा है इसमें कर्चोरी सामने आ रही है फिलहाल बाजार से माल के रेट का मिलान किया जा रहा है जिसके बाद पैनल्टी की कारवाही की जाएगी जो स्क्रेप आ रहा है स्क्रेप के बाद लोहे की सरीया बनने का काम हो रहा है तो इसमें कुछ इवेजन की जानकारी मिली थी टैक्स इवेजन की तो डाटा एनालिसिस किया गया उसके आधार पर कुछ जानकारियां एकतिती गया तो ऐसा मिला कि इनके इंपुट और बेस बना कारवाई कर और कल जो हाथ साहिए 12 वाजे हम अपने टीम के साथ यहां पेंटर्वी हैं और अधिकी पूली लगाता कारवाई चाहिए है। सर कब से इस पर आप लोगों की निगरानी थी, कब से इस तत जो टाए जाए है। बेस हमारा मोगाल चेकिंग बना, मोगाल चेकिंग करते समय हमारी टीम के अधिकारियों ने बताया कि सब बिना इवेविल के कुछ गारियां जा रही हैं और जा कहां रही हैं यह इस फैक्टरी का हमें एडर्स लिला, उसको बेस बनाया, डेटा एनालिसिस किया और उसके आध यहां पर कितनी गाड़ियां सीच की गई हैं और क्या-क्या मिला है तो 30-35 गालियां जो बाहर जो भी खड़ी थी उन सब उनने सीच करी गया और जब तक इसमें पेनालिटी नी जमा होगी हम इसको रिडिस नहीं करेंगा अनुमानत कितनी पेनालियों हो जाएगी सर्थ क्या लग रहा पूरा कितने निकल के आएगा टेक्स यह अभी इसलिए निका जा सकता क्योंकि स्टाप जो है तो अभी 25 परसेंट नहीं दिया जा सका और उसका जो रेट है वो रेट मार्केट रेट से पता करने पड़ेंगे और उसके पात जो है तो इसका वैलिवेशन टाइम एट मधिप्रदेश के लिए सागर से विष्णू सोनी की रिपोर्ट